तो आप सभी का स्वागत है Krystal All Study चैनल में। चलिए आज हम करेंगे हमारे लेक्चर नंबर फोर जो रहने वाला है important MCQs on parts of Indian constitution. ये आपके सीयूईटी के जो भी एग्जाम्स रहते हैं उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, मेनली जनरल टेस्ट में या फिर जहां पर भी जीके कवर होगा जिस एग्जाम में, वहां पर आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं ये आज के mcqs। आज हम डिस्कस करेंगे Parts Of Indian Constitution पर mcqs। This side your mentor Pushpendra sir. Let's begin without wasting much time. चलिए पहला क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के भाग सामग्री जोड़ का सही है। आ, पहला दिया गया है राज्य, दूसरा दिया गया है केंद्र शासित प्रदेश, और इसमें आपको बताना है कि कौन सा पार्ट बिल्कुल सही आ, किया गया है। तो इससे पहले भी मैंने आपको करा रखा था कि कैसे आपको याद रखना है, और एक बार और मैं आपको रिवीजन करा देता हूं ताकि आपको याद रहे। सबसे पहले आपको याद रखना है you can fly directly, you can fly directly from United States using paramilitary special rockets. अगर बच्चों ये आपको ट्रिक समझ नहीं आ रहा तो एक बार आप इसको ध्यान से पीछे का हमने करा रखा है आपको, कैसे आपको ट्रिक्स में मैंने कराया है एक वीडियो पूरा कंटेंट पर जिसमें मैंने आपको पार्ट्स पढ़ाया है, तो एक बार चेकआउट कर लीजिए। और एक बार मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ कि कैसे ये ट्रिक है। यू से हो जाएगा union and its territory, C से हो जाएगा सिटीजनशिप, एफ से हो जाएगा फंडामेंटल राइट्स जो कि पार्ट थ्री, पार्ट फोर में डीपीएसपी आ जाता है, देन पार्ट फोर ए में फंडामेंटल ड्यूटीज 1976 में एडेड, और पार्ट फाइव में यूनियन आ जाएगा, पार्ट सिक्स में स्टेट आ जाएगा, पार्ट एट में यूनियन टेरिटरी आ जाएगा, पार्ट नाइन में यहाँ पर आ जाएगा पंचायती सिस्टम यूजिंग पैरामिलिट्री, मिलिट्री से नाइन्थ ए में यहाँ पर आ जाएगा म्यूनिसिपैलिटीज, और टेंथ में आपके पास आ जाएगा ऐसे क्या हो जाएगा स्केड्यूल्ड एरियाज, इलेवेंथ में आ जाएगा यहाँ पर आपके पास relation between centre and state. तो ये ग्यारह हो जाते हैं। बाकी एक और ट्रिक है मैं आपको आगे कराऊंगा वो। तो आप यहाँ से आप समझ सकते हैं कि पार्ट सिक्स जो कि है किसमें, स्टेट्स में, तो ये बिल्कुल आ, सही है, और पार्ट एट में यूनियन टेरिटरीज, तो ये दोनों करेक्ट है। ऑप्शंस के हिसाब से देखा जाए तो इसमें से कौन सा है, बोथ वन एंड टू, तो yes both one and two is the right answer, क्योंकि ये दोनों ही करेक्ट है। ओनली वन, नीदर वन और टू, नन ऑफ द अबव, ये भी गलत है। और देन आता है more than one of the above, तो मोर देन वन तो है, ये दोनों ऑप्शन कहीं ना कहीं करेक्ट ही है। और राइट आंसर ये है, आपको याद रखना है कि ये होगा इसका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय संविधान में मूल रूप से कितने भाग हैं, how many parts are there originally in the Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में ओरिजिनली बाईस पार्ट्स और 395 आर्टिकल्स थे। ये आपको याद रखना है। तो इसका आंसर आ जाएगा 22। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है part 20 of the Indian constitution is related with, भारतीय संविधान का पार्ट 20 किससे संबंधित है? तो इसके लिए आपको एक ट्रिक कराया था मैंने, ली मैट्स, ली मैट्स। एल से हो जाएगा लैंग्वेज, सत्रह अट्ठारह पे आ जाएगा इमरजेंसी प्रोविजंस, पार्ट उन्नीस में आ जाएगा मिसलेनियस, पार्ट बीस में आ जाएगा अमेंडमेंट, पार्ट इक्कीस में आ जाएगा टेम्परेरी एंड ट्रांजिशनल प्रोविजंस, और पार्ट बाईस में आपके आ जाएगा शॉर्ट टाइटल्स। क्या आ जाएगा बच्चों? शॉर्ट टाइटल्स, शॉर्ट टाइटल्स के बारे में आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम देखते हैं इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका हमने अगर ऑप्शन में देखें, यस, तो amendment of the constitution part बीस के बारे में बात करा है, तो यस यही राइट आंसर आपका रहने वाला है। इमरजेंसी प्रोविजंस कौन से में आ जाएगा? पार्ट अट्ठारह। मिसलेनियस कौन से में आ जाएगा? पार्ट उन्नीस। और ऑफिशियल लैंग्वेज पार्ट सत्रह। इस तरह आपको याद रखना है ट्रिक से। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है who was the president of India during 1975 national emergency. उन्नीस सौ पचहत्तर के राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान भारत का राष्ट्रपति कौन थे? वीवी गिरी, वीवी गिरी, यस, वराहगिरी, वेंकटगिरी, या फिर यहाँ पर डॉक्टर जाकिर हुसैन, नीलम संजीवा रेड्डी, या फिर फखरुद्दीन अली अहमद। तो यहाँ पर मैं आपको रिकॉल करा देता हूँ कुछ इमरजेंसी के प्रोविजंस वगैरह, देन हम इसको कंटिन्यू करेंगे। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि इंडिया में तीन बार इमरजेंसी लग चुकी है, थ्री टाइम्स, ठीक है। 1962 में एक तो लगी, देन यहाँ 1971 में लगी, और देन यहाँ 1975 में लगी। ये वाली इमरजेंसी लगी थी एक्सटर्नल एग्रेशन, ये भी एक्सटर्नल एग्रेशन, और ये इंटरनल, इंटरनल डिस्टर्बेंसेस। कितने महीने के लिए? 19 मंथ के लिए। कितने मंथ के लिए? 19 मंथ के लिए। अब इमरजेंसी के क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं, कौन से आर्टिकल के थ्रू इमरजेंसी लगती है? तो सबसे पहले इसमें आता है तीन सौ बावन, three fifty two, three fifty six और थ्री सिक्सटी। ये तीनों आर्टिकल आपको याद रखना है। National emergency, national emergency 352 और प्रेसिडेंट्स, प्रेसिडेंट्स रूल किस लिए? जब स्टेट की मशीनरी फेल हो जाए, या फिर आप कह सकते हो स्टेट इमरजेंसी, और 360 फाइनेंशियल इमरजेंसी। ठीक है, आपसे सवाल पूछ सकता है कि इनमें से कौन सी कभी जो इमरजेंसी नहीं लगाई गई, तो 360 कभी नहीं लगाई गई, ये तीन बार लगाई गई और ये तो कई बार स्टेट्स में लगा चुके हैं। तो यहाँ तक आई होप को आपको समझ आया होगा। ली मैट्स के through emergency provision part, part 18 में आता है।
चलिए अब यहाँ पर कौन था प्रेसिडेंट, तो इस समय प्रेसिडेंट कौन थे जब 1975 का लगा था? फखरुद्दीन अली अहमद। कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद, ठीक है। और ये आपको याद रखना है कि 1971 में कौन था? वीवी गिरी, वीवी गिरी। 1975 में कौन था? यहाँ पर थे फखरुद्दीन, फखरुद्दीन अली अहमद। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी। चलिए next move on to question number five कहता है which one of the following is not correctly matched. Fundamental duties, तो इसका हो जाएगा राइट फोर ए में। कौन से? 1976 में। किसकी कम, कम, कमेटी का क्या नाम था? स्वर्ण सिंह कमेटी, स्वर्ण सिंह कमेटी। कितने हैं इसमें फंडामेंटल? 11 फंडामेंटल ड्यूटीज हैं। और 2002 में 86th अमेंडमेंट के थ्रू इलेवेंथ ड्यूटी ऐड करी गई थी। इलेवेंथ ड्यूटी बोलती है सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के बच्चों के लिए गार्डियंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करे एजुकेशन की। स्टेट्स के लिए पार्ट सिक्स, तो ये भी करेक्ट है। अटॉर्नी जनरल, ये गलत है। अटॉर्नी जनरल का आर्टिकल होता है 76 जो कि पार्ट फाइव में कवर हो जाएगा, ठीक है। अटॉर्नी जनरल पार्ट फाइव में आएगा। Services under the union and the state, तो इसके लिए ट्रिक है फिन ट्रैम से ट्राई इलेक्शन बूथ पर गया। फिन से आपको याद रखना है बारह, तेरह, चौदह, चौदह ए, पंद्रह और सोलह, ठीक है। तो चौदह जो है services under the union and states, तो ये हो जाएगा चौदह, ये भी करेक्ट। तो फर्स्ट करेक्ट, सेकंड करेक्ट और द लास्ट वन। इसमें क्या निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, कौन सा नहीं है? सी वाला सही नहीं है, ठीक है, सी वाला गलत है। तो आपको आई होप समझ आया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है according to the Indian constitution which of the following is incorrect. भारतीय संविधान के अनुसार कौन सा गलत है? अब इनमें से आपको बताना है कौन सा गलत है। सिटीजनशिप, तो you can fly, you can fly directly from United States, तो ये सही है। डीपीएसपी पार्ट फोर, एक दो तीन चार, ये भी सही है आपका। फंडामेंटल ड्यूटीज फोर है, ये भी सही है। यूनियन टेरिटरीज, ये आपका गलत है, ठीक है। यूनियन टेरिटरीज कौन से पार्ट में आ जाएगा? पार्ट एट्थ में आ जाएगा, ये आपको याद रखना है। यूजिंग पैरामिलिट्री स्पेशल नाइन में आपका आ जाएगा पंचायती राज। इस तरह आपको याद रखना है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है which part of the Indian constitution contains union state relations. तो यूनियन स्टेट रिलेशंस कौन से पार्ट में आता है? तो ये आता है आपका पार्ट नंबर इलेवन में, पार्ट नंबर इलेवन में आता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर एट कहता है which part of the Indian constitution deal with union territories. तो यूनियन टेरिटरीज से कौन सा पार्ट डील करता है? फिर से आप देख लीजिए, you can fly directly from United States using paramilitary special rockets. तो यूनियन हो जाएगा पार्ट फाइव, स्टेट्स हो जाएगा पार्ट छः। तो कौन सा आंसर है? यूनियन टेरिटरीज। और पार्ट आठ हो जाएगा यूनियन टेरिटरीज। पार्ट सेवन रिपील कर दिया गया है, ये आपको इंश्योर करना है। क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, पार्ट पंद्रह of the Indian constitution deals with. Bharat के संविधान का पार्ट पंद्रह किससे है? तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस गलत, सत्रह है, अमेंडमेंट गलत, इमरजेंसी प्रोविजन गलत, इलेक्शंस राइट आंसर। चुनाव के बारे में पार्ट नंबर पंद्रह में तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस आर्टिकल में, तीन सौ छब्बीस में आपके बारे में बात करा गया है राइट टू वोट, या फिर इसको आप यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तीन सौ चौबीस में आपको इलेक्शन कमीशन को स्टैब्लिश करने के बात करता है, ये आपको याद रखना है। और इसको आप कैसे याद करेंगे? सुपर यूनिपर लेग बार, छह आर्टिकल सारी चीज़ें यहाँ पर आ जाता है। Bar to interference into the electoral matters, ये कौन से आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल नंबर तीन सौ उनतीस में, ठीक है। लेजिस्लेशन के लेजिस्लेचर का राइट है कि वो स्टेट इलेक्शन से का मतलब जो इलेक्शन से स्टेट में होते हैं उनका बना सके, तो ये आ जाता है कौन सा आर्टिकल? तीन सौ अट्ठाईस। तीन सौ सत्ताईस में पार्लियामेंट, ठीक है। तीन सौ छब्बीस में universal adult franchise, no person to be discriminated, और तीन सौ चौबीस में सुपरिंटेंडेंस ऑफ इलेक्शन कमीशन का एस्टेब्लिश बारे में। तो ये सारे आपके आर्टिकल्स थे, हो गया कवर जो कि। देन आता है पार्ट नंबर क्वेश्चन नंबर दस, पार्ट सत्रह of Indian constitution deals with. भारतीय का पार्ट सत्रह कौन से, से डील करता है? तो इसको ली मैट्स, ली मैट्स सत्रह आता है लैंग्वेज, सत्रह आ जाएगा आपका लैंग्वेज, तो सत्रह आ जाएगा लैंग्वेज, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। पार्ट अट्ठारह, पार्ट पंद्रह और स्पेशल प्रोविजंस के बारे में आपको किससे बताया गया है, तो ये आपका हो जाएगा पार्ट नंबर कहाँ पे, शेड्यूल्ड एरियाज के स्पेशल प्रोविजंस सर्टेन क्लासेस के बारे में, तो ये कौन से बताया गया है, पार्ट नंबर कौन सा हो जाएगा, स्पेशल प्रोविजंस आपको बताया गया है यहाँ पर, फिन ट्रैम से इलेक्शन बूथ पर। अब यहाँ पर प्रोविजन टू सर्टेन क्लासेस है, अब यहाँ पर एंग्लो इंडियंस के बारे में आता है, ये अब देखना पड़ेगा कि राइट आंसर कहीं ना कहीं यही होने वाला है, ठीक है, कि प्रोविजंस मतलब कौन सा आ जाएगा आपका पार्ट सोलह में, ये शायद से डिस्कस करा गया इसके बारे में। और <clears throat> पार्ट नंबर कौन से में आपको देखा जाए, Using special paramilitary rockets, using paramilitary special rockets, part number 11 में भी, ठीक है। स्केड्यूल्ड एरियाज के बारे में बात करा गया है, स्केड्यूल्ड एरियाज के बारे में, तो वो भी हमें देखना होगा कि कौन सा क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। लेकिन यहाँ का राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, पार्ट नंबर 17 में, पार्ट नंबर 17 में लैंग्वेजेस के बारे में बात करा गया है। क्वेश्चन नंबर 11, which of the following comes under part 9, काफ़ी आसान, पंचायत, ठीक है, ये हो जाएगा आपका पार्ट नंबर 12, finance property contracts and suits के बारे में, रिलेशन सबका हो जाएगा पार्ट 11, और स्केड्यूल्ड एंड ट्राइबल एरियाज हो जाएगा आपका पार्ट 10। चलिए कोई और ये हमारा कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स है जो कि किससे, पंचायती राज, पंचायती राज की कमिटीज़ हैं जो आपको पता होनी चाहिए कि इन कमिटीज़ से ये चीज़ें फॉर्म हुई हैं। स्वर्ण सिंह कमेटी, ये आपका किससे लेना देना है, ये आपका लेना देना है फंडामेंटल ड्यूटीज से, ठीक है, किससे लेना देना है बच्चों, फंडामेंटल ड्यूटीज से। देन यहाँ पर पंचायत से Balwant Rai Mehta committee, V T Krishnamachari committee, Ashok Mehta committee, G V K Rao committee, L M Singhvi committee और पी के थंगटन कमेटी। ये सारी कमिटीज जो छः हैं ये किससे लेना देना है, ये है हमारा पंचायती राज से। बलवंत राय, कृष्णमाचारी, अशोक मेहता, जी वी के राव, ठीक है, और एल एम सिंघवी और थंगटन। अब इसको आप याद कर सकते हैं, राव सिंह को, राव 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 साहब सिंह, सिंह मतलब शेर को देख के थर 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 कांपने लगा, तो जी वी के राव, सिंह, सिंघवी कमेटी और थंगटन कमेटी, ये आपको याद हो जाएगा, ठीक है। बाल कृष्ण, बाल कृष्ण, अ, क्या और आप आगे अशोक, इससे आप याद कर सकेंगे कि बालक कृष्ण अशोक से मिला, बालक कृष्ण अशोक से मिला, तो बलवंत राय मेहता और कृष्णमाचारी एंड देन अशोक मेहता, ये आपको याद रहने का। क्वेश्चन नंबर कहता है हमारा 12, the principles governing elections of president तो are found in which part, elections of president. तो प्रेसिडेंट के बारे में आपका कौन से आर्टिकल में आ जाएगा, प्रेसिडेंट के बारे में आप डिस्कस करते हैं यूनियन में, पार्ट 5, ठीक है। तो यहाँ पर सारे ऑप्शंस गलत हैं और राइट आंसर आपका हो जाएगा पार्ट 5 में आप डिस्कस करते हो। देन क्वेश्चन नंबर आता है अमेंडमेंट का कौन सा अमेंडमेंट, ली मैट्स, ली मैट्स 17 18 19 20, बीसवें में आपको डिस्कस करा गया है अमेंडमेंट जो कि 368 आर्टिकल के थ्रू होता है। तीन तरीके से अमेंडमेंट कराया जा सकता है, इनमें से भी कोई ऑप्शन नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बच्चों यहाँ पर, पार्ट नंबर 20, ठीक है, पार्ट नंबर 20 आपका राइट हो जाएगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कहता है, allocation of seats of Rajya Sabha. तो अब यहाँ पर जो क्वेश्चन है थोड़ा सा ये अजीब है वैसे तो, आ, ये चीज़ आपको याद रखना है कि राज्यसभा किस चीज कौन से आ, उसमें आएगा पार्ट में, तो ये आपका आ जाएगा यूनियन में, और यूनियन कौन सा है पार्ट फाइव, ठीक है। और अगर स्केड्यूल पूछ ले कौन से स्केड्यूल में, तो स्केड्यूल नंबर चार में डिस्कस किया गया है seats of Rajya Sabha. Question number पंद्रह कहता है which part of the deals with the official languages ली मैट। तो ऑफिशियल लैंग्वेजेस सत्रह पार्ट नंबर में, तो पंद्रह सोलह सत्रह, और ये एक ज़्यादा इसमें ऐड हो गया सत्रह इज द राइट आंसर, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कहता है, the provisions related to controller auditor general of India. तो ये कौन सा वन फोर्टी एट से वन फिफ्टी वन जो कि आता है यूनियन में, तो यूनियन आता है पार्ट फाइव में, पार्ट फाइव, पार्ट फाइव ये हो जाएगा फिर इसका राइट आंसर, ठीक है, पार्ट फाइव। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कहता है which part of the Indian constitution deals with territorial divisions, part one. Part one में आपके पास यूनियन एंड इट्स टेरिटरीज के बारे में आप डिस्कस करते हो, इनमें से कोई नहीं, पार्ट वन। चलिए that's all for today, I hope you like it, और आपका रिवीजन हो गया होगा fundament parts of Indian constitution को लेके, Parts Of Indian Constitution को लेके। Like it, share it and comment for any doubt. That's all for today.